हाली में सुपर डांसर चैप्टर 4 के जज अनुराग बासु ने वॉलिवूट के दिगज अभिनेता सुनिल दत को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने अपने जीवन में अक्टर संजेद दत के पिता सुनिल दत की भूमेका के बारे में बात करते हुए बताया है कि आज वो सुनिल दत की वज़े से जिन्दा है। ये बात तो सभी जानते हैं कि इस टांस रियालिटी शो के मंच पर अकसर ही कुछ न कुछ नए खुला से होते रहते हैं। लेकिन इस पार अनुराग बासु ने अपने जीवन में सुनिल दत की भूमेका के बारे में सब को खुल कर बताया है कि एक वक था जब वो सुनिल दत से मिलना चाहते थे। इसे लेकर उन्होंने महेश्वट से मुलाकात भी की। लेकिन दुरभाग्य से वो दिन कभी नहीं आ पाया और बॉलिवुट के दिकज अभिनेता सुनिल दत का निधन हो गया। तब ही अनुराग बासु ने एक पुराने घटना को याद करते हुए बताया कि एक बार जब वो बिमार थे कैंसर की बिमारी से जूज रहे थे तब उस वक्त उनको हास्पि अनुराग बासु ने कहा आज मैं यहां सुनिल दत की वज़ा से जिन्दा हूँ बीमारी के वक्त वह हर दो दिन में मुझे फोन किया करते थे और मेरे हेल्थ के बारे में पूछा करते थे लेकिन ये बात मेरा दिल तोड़ देती है कि उनकी मदद के लिए मैं कभी उन्हें शुक्रियादा नहीं कर पाया अनुराग बासु ने कहा कि उन्हें कभी सुनिल दत को शुक्रिया कहने का मौका नहीं मिला मैं दत परिवार का बहुत अभारी हूँ वहीं इससे बात पर संजय दत ने कहा कि मेरे पास शब्द नहीं है लेकिन मैं बस एक ही बात कहना चाहता ह कि मैंने वास्तव में कभी पैसा नहीं कमाया है लेकिन बहुत सारा प्यार कमाया है संजे दत नहीं युवाओं से देश के कानून का पालन करने के लिए कहा तो ये थी अनुराद के जिंदगी में सुनिल दत की भूमी का पिलाल के लिए इतना ही बॉलिवुड से जुड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहे मीडिया दरबार एंटेइन्मेंट के साथ धर्निवाद